हेलो अब्रिवन कैसे हूँ आप सभी आई होप आपनों अच्छे होंगे स्वस्त होंगे आज मैं आप लोग को ब्लाउच में डालना बताऊंगे बहुत ही तरीके से और यह जो डिजाइन है आजकल बहुत जादा ट्रेनर में चल रही है और अगर आपने यह डिजाइन बना आपको बहुत ही प्यारा लगेगा क्योंकि आप घर पर ही बना सकते हुए इतना प्यारा सा डिजाइन और बहुत ही इजी तरीका है इसको बनाने का तो देखिए ब्लाउच को मैंने कटिंग करना आप लोग को पहले ही बताया है अगर आपने कटिंग की वीडियो नहीं दे सेंगय का पूर्णे 3 इंच का मैंने सोल्डर सेंगा रगाया है मुझे 3 इंच करनी इसे सेंट मैं सेंट आप कोई सेद दे सकते हुए लेकिन मैं सेंट चाहिए पmpol昨ड में प्यारा सक रखाएगा जयात पते तरीयल होदा ब्यार घ्यार बनाने का और सुन्दर भी है तो तो तक हम जब इस पर शिलाई लगाएंगे लेना ये तो जो हमारा कला है जैसे हमारा कला है उसी तरीके से आपको इसमें शिलाई लगाने थोड़ा सा हिस्सा छोड़ते हुए तो देखिए नौप मैंस तरीके से लगाएं इसको हमको मार लेंगे और से हम चलाई लगाएंगे और आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो लाइक करना शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल लाइक को प्रेस करना मैं आप लोग के जाद अच्छा आइडिया पोस करता हम होगी ना तो ओटोमेटिक वह आ जाएगी तो आप वहां जाके देख लेना तो देखिए मैंने चार तरफ गले पर कट्स लगा दिये हैं अब पहले हम नीचे की सारे में भी एक चलाई लगा देते हैं है we need to abide Sword यथा यह था लगी होई है इसके उपर से हमने की सिदा की यह सिदा आ गया है था की अब नीचे से इस में चुने के रगा होकाट और को निदा है इक जाए हम अंब की यह जो नहीं सिदा हूँए लहां सेट किया था ताकि अब इसको हमने सीधा किया है तो फ्रंट पार्ट में सीधा आ गया देखिए इस तरीके से अब जो सिलाई लगी हुई है इसके उपर से हमें इस तरीके से नाखुन लगा देने हैं ताकि जो सिलाई है वो उभर के सैट हो जाए अच्छे से आपको सिलाई लगाने में तिक्कत नहीं होती है इस तरीके से अगर आप सैट कर देती है ऐसे हमें नीचे की सैट में भी नाखुन से सैट कर देना है तो देखिए इस तरीके से हमने इसको सैट कर दिया है अब आपको पहले उपर वाले गले पर आपको सिलाई लगानी है पू यह हमारा है साध़े का बाउट पेस लग रहा है आपको भी क couples अबर से हम थोड़ी हलका सा सीram और अगर आप इसे लज़ा न छाओ तो लेस लगा सकते हो लेकिन अबम ह्य गज़ी तो इसलिए मैंने इस पर लेस्ट नहीं लगाई विना लेस्ट के बनाया है यह पूरा बलाउश क्योग्त आज आफ तक बहुत सारे बला इस यह चले हैं और मैंने बलाउश बना लीए है लेस्ट वाले तो आज मैं बिना आप देखिए जिसकी लंबाई रखते हुए तरके से डवल फोल्ड करेंगे और देखिए आपको किनारी पर हलका सा गोल से देना आप देखिए ध्यान से आपको नहीं रहा रहा होगा तो दोनों साइट से मैंने गोल सब दिया है अब इसी आदा से लेंगे और सलाई को निका तो इसमें आपको बीच में ही जगह छोड़नी है अगर आप साइड में छोड़ दोगे तो इसलाई अच्छे से नहीं आएगी अच्छी लगने लगेगी साइड में अगर दिखेगी तो क्योंकि उपर से भी एक सिलाई इसमें लगानी पड़ेगी जो जो हमने खुला आप देखिए दूसरे वाले पार्ट को भी हम कर लेते हैं रेटी तो देख अच्छी तरीके से मुस्त्याइब कर दिया अच्छी हम फोल्ड करेंगे ओल्टी साइड से और इसे कौने पैसे आपको इस तर्चा शलाई लगाने तर्ची और आपको फिर्श्ची लगाने इस और बीच मकों से निकाल देना है तो यह इसे करना देना और जहां हम ने ओलुड़ ना है तो इस तरीके से मैंने सिलाई लगा देना है और तो आपको स्ads दुड़ा दे ना दो शुदया है और मैं आपको इसे माले के इश तरीकह से ख़्ले वाले नव सीय, फान वेसे तक ब से हो जाएगा तो आप किसी भी पेजकस की सहता से या किसी की भी सहता से कर सकते हो तो देखिस में पिन की सहता से इसकी नौक को निकाल रही हूँ क्योंकि नॉक नहीं निकल पारेती है इसको सीधा इस लिए तो इस तरीके से हमस्कूपक को निकाल दिया दूसरी से गीए हमें में इससे करेंगे तो मैं आपको देखा देती हूँ विए कैसे मैंने भीज भीजिच ओर झापस दो एसको वो भी हम इस तरीके से सिल देंगे तो बलकुत बार एक सिलाई लगाने हैं आपको किनारी किनारी ताकि आपकी यह सिलाई को दिखेना तो अब देखिए इस तरीके से हम इसमें 20 सेंटर में निशान लगाएंगी पहले और निशान लगाने के बाद में आपको सुधागा लेना है और इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा सोड़ते हुए सिलना है और यह हमारा फ्लावर सेट में बनके देवी हो जाएगा इस तरीके से हमने सिल दिया अब इसमें आप नोट लगा देना अच्छे से अब इसे हम पीछे से से कर देंगे तो पहले में इसमें नोट लगा देती तो कि निकल रहता है इसलिए टो यह नोट लगाने के बाoqu में शैट हो जाया गवाएं कि में तो देखिए इस तरीके से यह हमारा लूप बंके रेडिय हो गया एक फ्लावर सेब में ए और इसको हमें देखे डवल फोल्ड करना है इस तरीके से तिर्चा सा फोल्ड करना है आपको सीधा नहीं करना है मितलब तरह उपर आपको थोड़ा सा तिर्चा सा लेना है ताकि जो हमारी दोनों पट्टी है वो अलग लग देखें और इस तरीके से इसको भी हमें चल देना ह पीछे की सेट में रखना है इसको आपको जो हमारी पट्टी है इसको तो यह हमारा इस तरीके से फ्लावर रेडी हो जाएगा एक लिए अब देखिए आपको क्या करना है आपको ब्लाउज लेना है अपना यहां पर इसको सेट कर देना है तो इसको आपको बीच सेंटर में सेट करना है तो देखिए अच्छी तरीके से आपको सलाई लगा देनी है ताकि यह निकले ना और यह मैंने सलाई लगा के सेट कर दिया है अब इसके उपर कोई विया फ्लावर वगएरा या फिर बटन हूँ आपके पास कुछ भी मतलब का हो लेकिन तो वह आपको लगा देना है या फिर फ्लावर इसमेल से चोटा सा बना की भी लगा सकते है अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो बटन बगएरा नहीं है तो अच्छी तरीके से नॉट लगा दी है ताकि यह निकले ना कि यह हमारा ब्लावज का डिजाइन जोड़ी है अब उपर से हमने फ्लावर लगा दिया इस तरीके से होती प्यारा सा लुक आया है बहुत ही ज्यादा अच्छी लग रही है यह डिजाइन मुझे तो बहुत ही ज्यादा पसंद आई है आपको कैसी लगी आप भी कमेंड कर की जरूर बताना अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फिर्म लेंगे एक नई वीडियो के साथ बाइबाए टेक क्यार